नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nishana पर। जैसे जैसे चुनावी सरगर्मी बढ़ रही है, वैसे वैसे चुनाव का माहौल भी गर्म हो रहा है। कल भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह बेगुसराय में रैली करने आ रहे हैं, तो उनसे पांच सवाल कन्हैया ने पूछ डाले। वो क्या सवाल हैं, हम आपको बताते हैं। पहला सवाल है, जब देश में बेरोजगारी ने पिछले 45 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है और उद्योग धंधों में भारी मंदी दिख रही है, तब आपके बेटे यानी कि जय शाह की कंपनी का राजस्व मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के एक साल के भीतर पचास हजार रुपये से बढ़कर 80 करोड़ रुपए कैसे हो गया? जय शाह ने कौन सी तरकीब अपनाकर अपनी आय में सोलह हजार गुना की बढ़ोतरी कर ली? दूसरा सवाल है दोस्तों, अहमद अहमदाबाद जिला सहकारी बैंक जिसके आप डायरेक्टर थे, उसमें नोटबंदी के बाद केवल पाँच दिन में 745 करोड़ रुपए कैसे जमा हो गए? नंबर तीन, नोटबंदी के बाद देश के कई हिस्सों में भाजपा के 600 से ज़्यादा आलीशान ऑफिस कैसे बने? नंबर चार, क्या आपकी पार्टी मुंबई आतंकवादी हमले में शहीद हेमंत करकरे का अपमान करने वाली प्रज्ञा ठाकुर का बचाव करने के लिए भारत की जनता से माफ़ी मांगेगी? और नंबर पाँच, क्या आपकी पार्टी जज लोया की संदेहास्पद मृत्यु की निष्पक्ष जांच कराने के पक्ष में है? उम्मीद है भाजपा अध्यक्ष बेगुसराय की जनता को सिर्फ जुमले गिराकर निराश नहीं करेंगे और ऊपर लिखे सवालों का जवाब जरूर देंगे। तो दोस्तों, मुझे नहीं लग रहा कि अमित शाह इन सवालों का जवाब देंगे, क्योंकि वो किन्हीं भी सवालों का जवाब नहीं देते और वैसे भी कन्हैया ने बहुत तीखे सवाल पूछे हैं। इसके अलावा जो इसके अलावा जो मुकाबला है वो अब कांटे का हो रहा है, क्योंकि उधर से प्रकाश राज और भी बहुत से कलाकार और भी बहुत से कलाकार कन्हैया कुमार के समर्थन में आ गए हैं। देखते हैं बेगुसराय के जनता उनतीस तारीख को किसको वोट डालती है और 23 मई को कौन विजेता होता है बेगुसराय का। धन्यवाद।